Good morning, ma'am Good morning, बच्चों आज हम आपको डॉक्तर अब्दुर् कुराम जी की आत्म जीमन के बारे में बताएंगे डॉक्तर अब्दुर्कुराम जी का चनाम तमिल नाड़ु में रामेशुरें के तमिल मुस्लिम परिवार में 15 अक्टूबर 1931 को हुआ था इनके पिता काना जाने लोग बादिन था जो पेशे से नाव को इराय पर देने और बेशने का काम करते थे वह उच विचार के धनी वेक्ती थे और अपने सभी बच्चों को उच शिक्षार देना चाहते थे इनके माता काना असीमा था जो एक घरे लोग बहनी थी अब्दुर्कराम जी कुल पांच भाई बहन थे जिसमें तीन बैड़े भाई और एक बड़ी बहन थे परिवार की मदद करने के लिए डॉक्टर अब्दुर्कराम जी नि बचपन से ही अकबार बेचने का काम शुरू कर दिया था डॉक्टर एपीजी अब्दुर्करामजी की प्राण विश्चिक्षा रामानाथ पुर्म तमिलान्टु मैट्रिक विश्चिक्षा प्राप्त की अपनी प्राण विश्चिक्षा पूरी करने के बाद डॉक्टर एपीजी अब्दुर्करामजी नी तुर्यचिरापन्दी के स जॉसेफ कॉले सी 1954 बहुतिक विज्यान में बीएसी की धिरी प्राप्त की इसना तक की पड़ाई पूरी करने के बाद डॉक्टर एपीजी अब्दुक्रामजी एक प्रोजेक्ट पर काम करने लगे थे प्रोजेक्ट इंचार्ज ने राकेट की माडल मात्र तेन दिन में पूरा करने का समय दिया था अब्दुक्रामजी ने मात्र 24 घंडे में अपनी लक्षी को पूरा किया और राकेट का माडल तयार कर दिया अब्दुक्रामजी ने इसना तक की पड़ाई पूरी करने के बाद क्राम जी ने रक्षा अनुसंधान और विकास मधन में एक विज्ञानिक के रूप में शामिल हुए। 1970-1980 के दर्शक में डॉक्टर अब्दूर क्राम जी अपने कारियों के सफलता के कारण देश के परसित विज्ञानिक बन गई। डॉक्टर अब्दिलकलाम जी अपने कार्यों की सफलता और अपनी उपलवद्यों के कारण राष्ट जनतांत्रिक गरबंदन की सरकार ने डॉक्टर एपी जी अब्दिलकलाम जी को सन 2002 को राष्टपती पत के लिए उमिद्वार बनाया। अब्दुलकराम जी एक ऐसी राष्टपती है जिनको राष्टपती बनने से पहले भारत रतन का प्रूसकार मिल चुका है डॉक्टर अब्दुलकराम जी हमेशा से ही देश के युगाओं के लिए पर नशोर्थ रहे हैं डॉक्टर अब्दिलकुराम जी हमेशा से युगाओं के भविश को बहतर बनाने के लिए कही दना के प्रयास करते रहे हैं। अब्दिलकुराम जी का उदेश्य यह था कि वह भारत से भ्रस्टाजार को हटा दे। देश के युगाओं ने उनकी लोपेर्टा को देखकर डॉक्टर अब्दिलकुराम जी को दो बार अंटीवी यूद आइकॉन आफदा इयर अवार्ड से नवाजा था। अब्दिलकुराम जी का निधन 27 जुलाई 2015 को डॉक्टर अब्दिलकुराम जी भारती परवंधन संस्तार शिलाउंग में रहने योग्या ग्रहय पर अपना विचार व्रेक्ट कर रहे थी जब उन्हें कार्डपिक अटेक हुआ और वह भ्योश हो गए। अगर व्रेक्टिकर जीवन के बारे में तहाजाए तो डॉक्टर कलाम जी पूरी तरहां अनुशार्शन का पालू करने वारे थी। कलाम जी चिवज भगवर गीता और कुरान दोनों का अधिन करते थी। भारत को विकाश्री देश से विश्री देश बिनाने का उनका बहुत बड़ा सपना था। बच्चों और युगाओं के यह कलाम जी हमेशे ऐसे बेनाशूत रहेंगे।